Hello friends, good evening. आपका खूब खूब स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल INVESTOPEDIA पर। और आज मैं बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके सामने लेकर आया हूँ कि जो भी लोग सोचते हैं कि साइड इनकम जनरेट कैसे करें, job से पूरा नहीं पड़ता है या इतनी महंगाई आई है तो कुछ एक्स्ट्रा इनकम हम जनरेट कर सकें, वो भी विदाउट एक्टिव पार्टिसिपेशन। तो हाँ, ऐसा कोई सिस्टम है और मैं इसे लेकर आया हूँ। देखिए, ये सिस्टम पूरा बेस है कैपिटल प्रोटेक्शन पर। मेरा एक ही थियरी है, मेरा एक ही कॉन्सेप्ट है कि अगर आप कैपिटल प्रोटेक्शन पर ध्यान देंगे तो प्रॉफिट ऑटोमेटिकली जनरेट होगा। सभी लोग यहाँ प्रॉफिट की बात करते हैं कि प्रॉफिट जन प्रॉफिट इतना दे रहा हूँ, प्रॉफिट stock market में हम ये बाय कर लो, ये सेल कर लो, ऑप्शन में ये बाय करो, ये सेल करो, फ्यूचर करो, फ्यूचर ऑप्शन गैम्बलिंग है। इससे बहुत सारे आ, सारे थॉट्स हमारे अंदर आते हैं, या तो सोशल मार्केटिंग के थ्रू या तो यूट्यूब के थ्रू या किसी फ्रेंड्स के ज़रिए। लेकिन आ, सभी के मन में यही इच्छा रहती है कि क्या ऐसा कोई सिस्टम है या ऐसा कुछ है कि मैं without job quitting means without मैं job छोड़े या job के साथ मैं stock market से अर्न करूं। तो इसमें बहुत बड़ी दिक्कत आती है कि आ, हम लोग stock market में जब एंट्री करते हैं, खासकर ऑप्शन में, तो हम लोग पूरा गैम्बलिंग करते हैं। किसी के कहने से या खुद के थोड़े स्टडी किया होगा या चार्ट पढ़ के हम लोग एंट्री कर लेते हैं, बट हमारा एग्जिट डिफाइन नहीं होता, हमारा टारगेट स्टॉप लॉस डिफाइन नहीं होता और, और हम काफ़ी बड़ा लॉस करते हैं। ऑप्शन में मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि job के साथ प्रॉफिट नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता, ठीक है। ऑप्शन में job के साथ प्रॉफिट करना इम्पॉसिबल है, क्योंकि इसमें आपको चार्ट देखना पड़ेगा, एंट्री एग्जिट प्रॉपर आपका होना चाहिए। आप job के साथ चार्ट नहीं देख सकते, आपको वहाँ पर आ, खुद के कुछ काम होगा वो करना पड़ेगा। आप उतना फ्री नहीं रहोगे कि आप, आप एक दिन फ्री रहोगे, मान लो दो दिन रहोगे फ्री, लेकिन आप जब आप मोस्टली आपको प्रॉब्लम आएगा कि जब भी आप एग्जिट करना चाहोगे आप एग्जिट नहीं कर पाओगे और आप सोचोगे कि मैं कहाँ फंस गया हूँ, काश मैं stock market कर पाता job छोड़ के। और job छोड़ोगे तो भी आपको लॉस ही होगा, क्योंकि आप जो सोचते थे वैसे वैसे मार्केट वर्क नहीं करेगा, जो आपका प्लान था वैसे मार्केट चलेगा नहीं। तो यहाँ पर मैं एक ऐसा सिस्टम लेकर आया हूँ, क्या job के साथ हम लोग stock market में कमा सकते हैं? क्या हम एक्टिव पार्टिसिपेशन किए बिना इससे हम इनकम जनरेट कर सकते हैं? passive income इसको कह सकते हैं कि क्या हम लोग job, हम लोग एक्टिव पार्टिसिपेशन के बिना, हम लोग कोई चार्ट नहीं देख रहे हैं, हम लोग मार्केट का अप डाउन कुछ नहीं कर रहे हैं, तो क्या ऐसा कोई सिस्टम है? हाँ, तो मैं कहूँगा ऐसा एक सिस्टम है कि जिससे आप monthly average average three percent आप रिटर्न जनरेट कर सकते हैं। ओके, क्योंकि यहाँ पर मैंने कैपिटल प्रोडक्शन किया है और मेरा कॉन्सेप्ट है, मेरा ये बिलीफ है कि प्रॉफिट के पीछे मत भागो, आप अपना कैपिटल प्रोटेक्ट करो। आपने जो कैपिटल लगाया हुआ है आप कैसे प्रोटेक्ट करो, मार्केट में उथल पुथल आ जाए, कुछ भी न्यूज़ आ जाए, कुछ भी हो, आपका कैपिटल प्रोटेक्शन कैसे हो। If you focus on your capital protection then profit will automatically be generated. Okay, profit अपने आप जनरेट होगा। Profit is a part of system. Okay, loss is not part of system. अगर लॉस जनरेट हो रहा है आपके सिस्टम से तो आपके सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम है, तो आप उसको, आपको उसे ठीक करना पड़ेगा। तो इस, तो ये एक ऐसा सिस्टम लाया हूँ मैं, इसे आप प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। ये सभी, सभी के लिए जो job कर रहा है या नहीं कर रहा है, इट मीन्स जो एक्टिव पार्टिसिपेशन के बिना कमाना चाहता है। एक्टिव पार्टिसिपेशन मीन्स आपको डेली हर एक सेकेंड चार्ट नहीं देखना है, हर एक मिनट बैठे रहो, चलो बाय सिग्नल आया, सेल सिग्नल आया, उसमें ह्यूमन एरर की संभावना भी रहती है। ये एक पूरा ऑटोमेटेड सिस्टम है जो मैंने डेवलप किया हुआ है। ओके, और तो चलो मैं आपको विदाउट एनी डिले मैं आपको बताता हूँ इसमें करना क्या है। फ्रेंड्स, तो जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा ही हुआ है earn monthly three percent returns from stock market with your job. Okay, अब यहाँ पर आप ये जो मैंने जो बनाया है स्टार्टिंग में कि निफ्टी बीस ई टी एफ परचेस करना है, कैलेंडर स्प्रेड कैसे करना है, ये हम थोड़ा बाद में डिस्कस करेंगे। जिस जिनके पास three lakh, five lakh, two lakh capital नहीं है, वो कैसे स्टार्ट करें, वो कैसे ऑब्जर्व करें इसे। फिर चलिए पहले हम लोअर कैपिटल के लिए देखते हैं उसे क्या करना है। देखिए हम यहाँ पर आ, स्टार्ट करेंगे सबसे आ, नीचे से। ओके, क्योंकि यहाँ पे मार्केट का मूवमेंट अप साइड, यहाँ पे देखो आपको डाउन साइड में प्रॉफिट ही होने वाला है, चाहे मार्केट कितना भी गिरे आपको वन परसेंट प्रॉफिट होने वाला है। कैपिटल रिक्वायरमेंट आपको थर्टी थाउजेंड की है, हाँ थर्टी थाउजेंड से कम नहीं लगेगा, हो सके तो फोर्टी थाउजेंड प्लस लेके चलिएगा, क्योंकि कभी भी margin requirement up and down हो सकती है। तो फोर्टी थाउजेंड प्लस पे आपको काम करना है। आपको देखो यहाँ पर क्या करना है, सपोज हम मैं हम मान लेते हैं वर्स्ट सिनारियो, निफ्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा क्रैक डाउन हो गया, ठीक है, पूरा डाउन हो गया। तो हम लोग यहाँ पर फ्राइडे मीन्स ट्वेंटी फोर जून, हाँ ओके, हम ट्वेंटी फोर जून का रेफरेंस लेकर चल रहे हैं, क्योंकि डेटा मैंने वैसे ही यहाँ पे ये बनाया हुआ है ट्वेंटी फोर जून के रेफरेंस को पकड़कर। तो यहाँ पर suppose fourteen thousand seven hundred, fifteen thousand seven hundred से ये five percent down means fourteen thousand nine hundred हो जाता है। तो उस केस में क्या होगा, आपको इसमें क्या करना है, पहले तो आप ये सुन लीजिए। आपको सबसे पहले जब भी फ्राइडे आवे तो फ्राइडे में आपको जो भी हमारा निफ्टी का स्पॉट प्राइस है, हम यहाँ पे निफ्टी का स्पॉट प्राइस 14,700 लेकर चल रहे हैं स्टार्टिंग से, ठीक है, हाँ सॉरी 15,700 लेकर चल रहे हैं। तो 15,700 का 1.5% अबव, ठीक है, अप्रोक्सीमेट फाइव परसेंट अबव अप्रोक्सीमेटली 15,900 होता है। ओके, तो आपको क्या करना है कि उसी वीक, मतलब उस टाइम में जून की आ, हमारी एक्सपायरी है, उस वीक की एक्सपायरी को आपको एक लॉट सेल करना है। यहाँ एक लॉट 50 क्वांटिटी का आएगा, उस टाइम पे उसकी प्राइस 87 थी। ओके, फिर आपको नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक आपका सेवन जुलाई की एक्सपायरी आएगी। देखिए यहाँ पर आपको नेक्स्ट वीक मीन्स थर्सडे सेवन जुलाई की एक्सपायरी आएगी और जो करंट वीक है वो थर्टी जून मीन्स जून का जो लास्ट डेट है उसमें एक्सपायरी आ रही है, सो जून लिखा है यहाँ पे। और नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी को आपको सोलह हज़ार एक सौ की स्ट्राइक लेनी है। अब ये स्ट्राइक कहाँ से आई, मैंने ये बता दिया फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड कहाँ से आया। तो हमारा स्पॉट प्राइस जो है उस टाइम पे 15,700 था। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है fifteen thousand seven hundred at twenty four six two thousand twenty two. तो इसका फाइव, इसका हम लोग 1.5% अबोव की स्ट्राइक प्राइस पकड़ना है। तो 1.5% अबोव अप्रोक्सीमेट 15,900 की स्ट्राइक प्राइस आएगी। फिर आपको क्या करना है, जो भी स्ट्राइक प्राइस आई वो सपोज हमारा एक प्राइस आया, आपको ऐसी स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करनी है कि नेक्स्ट वीक की कि उसका जो प्रीमियम है वो हमारे सेल के प्रीमियम के एकदम क्लोज हो, एकदम क्लोज हो। सपोज अगर ये 89 होता तो भी चलता, 90 होता, होता तो भी चलता, लेकिन उस टाइम पे सबसे क्लोज यही आ रहा था, तो हमको यही लेना है। ओके, हमने एक सिस्टम बना दिया, करंट वीक का सेल नेक्स्ट वीक का बाय, सेम क्वांटिटी 50-50। तो पहले वाली सेल है, नीचे वाली बाय है। ओके, अब क्या होगा, सपोज हम एक सिनेरियो मानते हैं कि चलो एक वीक में 5% निफ्टी डाउन हो गया, जो बहुत रेयर केस में होता है, बहुत rare of the rare case में होता है, ठीक है, क्योंकि इसका जो डेटा बोल रहा है कि 5% डाउन ये बहुत बहुत एकदम रेयर केस में हुआ है, तो हम वो भी डेटा पकड़ के चल रहे हैं। सपोज ऐसा होता है तो क्या होगा, जो आपका नेक्स्ट जो आपका जून एक्सपायरी आएगा, ठीक है, जैसे कि ये वाला 30 जून आएगा, उसमें आपको M I S means intraday में डाल देना है, ऑटोमेटिकली 325 को ये एग्जिट हो जाएगा। एग्जिट होते हुए ये 87 का आपका जीरो प्राइस हो जाएगा, जो आपका प्रॉफिट है पूरा, क्योंकि आपने सेल किया हुआ है, यहाँ पे आपने बाय किया है तो आपके घट के 5 हो जाएगा ओनली। तो 87 माइनस 81 आपको 6 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है यहाँ पे। फिर भी आपने 50 क्वांटिटी ली है, मीन्स एक लोट लिया है, तो 50 इंटू सिक्स थ्री हंड्रेड का आपको प्रॉफिट हो रहा है 30,000 कैपिटल पे, मीन्स 1% आपको फिर भी मिल रहा है, फिर भी मिल रहा है 1%। मैं एकदम वर्स्ट सिनेरियो पकड़ के चल रहा हूँ, ठीक है। अगर ये 5% की जगह 3% डाउन हुआ, 2% डाउन हुआ, तो आपको 1% से ज़्यादा ही मिलने वाला है, 1% से ज़्यादा ही मिलने वाला है आपको इसमें।
चलिए तो हम चलिए तो हम बात करते हैं कि चलो निफ्टी ने अगर कुछ मोमेंट नहीं दिया तो अगर निफ्टी अप हुआ डाउन हुआ जीरो परसेंट पे बंद हुआ अप्रोक्सीमेट, तो उस केस में क्या होगा, हमारा सेल वाला हमको 87 का प्रॉफिट दे रहा होगा पॉइंट का, एंड बाय वाला माइनस सिक्सटी वन का लॉस दे रहा होगा। तो दोनों का समेशन करके हमको 26 पॉइंट का profit, it it means thirteen hundred rupees profit में होगा। इट, इसका मतलब ये हुआ थर्टी थाउजेंड कैपिटल पे हमको four point three percent in a week profit मिल रहा है, जो बहुत बड़ी बात है। जो एक वीक में four point three percent profit होना, वो भी विदाउट एक्टिव पार्टिसिपेशन, कुछ देखना ही नहीं आपको। आपको फ्राइडे को सिस्टम बनाना है, थर्सडे को उसमें एग्जिट हो जाना है। और एग्जिट कैसे होना है, एम आई एस में डाल दो, आप जॉब पे गए एम आई एस में डाल दो, अपना काम करो, अपने काम पर फोकस करो, ये ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, कुछ करना ही नहीं है आपको। चलिए हम एक नेक्स्ट एग्जाम्पल पकड़ चलते हैं। देखो निफ्टी का एक नेचर है कि वो धीरे धीरे बढ़ेगा ही। आज तक का ऐसा रिकॉर्ड है, जब तक आ, ये स्टार्ट हुआ तब तक बढ़ ही रहा है, और जब तक इंडिया है तब तक निफ्टी है। ओके, तो इसका कोई टेंशन नहीं है, ये बढ़ने ही वाला है। तो हम एक, एक, हम लोग ऐसा मान कर चल रहे हैं कि चलो निफ्टी ने एक वीक में one point, point five, point five percent ही बढ़ा, ओनली पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ा, जो, जो एक एवरेज है, इतना बढ़ेगा, ठीक है। Point five into four means one point two percent, okay, one point two percent के आसपास मंथली में बढ़ता है अगर हम लोग एवरेज देखें तो। तो हम लोग मान के चलते हैं पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ा। उस केस में क्या होगा, जो आपका जो लोट सेल किया था उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, मीन्स एटी सेवन का प्रॉफिट, जो आपने बाय किया उसका बाय किया था उसकी वैल्यू घट के हो जाएगी forty three point two, it means forty two point eight point का लॉस, दोनों का मिला के forty four point two percent का प्रॉफिट, और two thousand two hundred ten rupees का प्रॉफिट मिला आपको। इट मीन्स आपने प्रॉफिट किया है यहाँ पर टू थाउजेंड टू टेन, ओके। और यहाँ पर हम लोग अगर थर्टी थाउजेंड कैपिटल पे हम लोग अगर इसका परसेंटेज निकालें तो वो आएगा सेवन पॉइंट थ्री परसेंट। सोचो सेवन पॉइंट थ्री परसेंट आपको यहाँ पर प्रॉफिट मिल रहा है इन ए वीक। यहाँ वीक की बात हो रही है। और सिक्योर, आपको इसमें कुछ नहीं करना है, फ्राइडे को एंट्री करनी है और थर्सडे को एग्जिट हो जाना है ऑटोमेटिकली उसी वीक में। एक वीक का प्रॉफिट आपको ये मिलेगा। देखो ये सेवन पॉइंट थ्री परसेंट ये आपको थर्टी थाउजेंड कैपिटल पे है, और ये वन पॉइंट सिक्स परसेंट क्या है, ये कैपिटल ये आपको three lakh two thousand eight hundred seven rupees पर है। ये कैसे है मैं आपको बाद में बताऊंगा कि ये क्या है, अभी आपको थर्टी थाउजेंड कैपिटल पे ही मैं बता रहा हूँ। ओके, तो अब यहाँ पर देखते हैं कि चलो निफ्टी ने वन परसेंट का रिटर्न दिया, मीन्स एक वीक में वन वन परसेंट बढ़ा, उस केस में हमारा सिस्टम हमको दोनों का एडिशन होके fifty five percent, fifty five point का प्रॉफिट दे रहा होगा। It means two thousand seven fifty rupees हमको मिल रहा होगा। और हम इसका परसेंटेज निकालने जाएं तो परसेंटेज आएगा थर्टी थाउजेंड कैपिटल पे nine point one six percent profit आएगा आपका इन ए वीक, एक वीक में। ठीक है, इस सिस्टम का आप सोच रहे हैं कि ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल है, ये हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है। इसमें एक ही दिक्कत आएगी, जब भी आपका टू परसेंट या थ्री परसेंट के अप जाएगा आपको ये लॉस देना स्टार्ट कर देगा। देखिए निफ्टी टू थ्री परसेंट के अप नहीं जाता। अब आप बोलोगे जाता है, जाता है, रेयर केस में जाता है, इसीलिए तो एक कॉन्सेप्ट लाया हूँ निफ्टी बीस। ठीक है, अभी आप देखते हैं कि चलो 1.5% अप होता है तब हमको लॉस होता है कि नहीं, देखते हैं नहीं होता है। 1.5% में भी आपको 4400 रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है अगर निफ्टी 1.5% अप क्लोज हुआ तो। तो कितना परसेंट हुआ, 14.6% का आपको प्रॉफिट मिल रहा है। चलो हम लोग एक सिनेरियो पकड़ते हैं जो मैं बोल रहा हूँ कि निफ्टी अगर थ्री परसेंट के अप जाएगा या टू परसेंट के अप जाएगा तो प्रॉब्लम होगा। हम टू परसेंट का पकड़ते हैं, क्या प्रॉब्लम हो रहा है टू परसेंट में? अभी तक हम देख रहे हैं हमको प्रॉफिट ही हुआ। देखो इसमें भी प्रॉफिट है फोर सेवेंटी फाइव रुपीज़ का, प्रॉफिट कम हो गया नो डाउट। मैंने कहा था कि निफ्टी अगर टू परसेंट से अप जाना स्टार्ट करेगा तो आपको लॉस होना स्टार्ट होगा, लेकिन अभी भी आपको इसमें लॉस नहीं हो रहा है। प्रॉफिट कितना हो रहा है? प्रॉफिट हो रहा है ये divide by thirty thousand into में hundred, one point five eight percent profit in a week, बहुत बड़ी बात है। हम चलो एजम्पशन करते हैं कि थ्री परसेंट अप हो गया, उस केस में हमको लॉस होगा, हमको लॉस होगा थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ का। ओके, अब बोलोगे कि भाई इसमें तो लॉस हो गया, लेकिन आप देखो कि वीक में क्या निफ्टी तीन परसेंट बढ़ेगा? अगर हर वीक में निफ्टी थ्री परसेंट बढ़ेगा तो सोचिए वन मंथ में ट्वेल्व परसेंट बढ़ेगा ये। ठीक है, वन मंथ में ट्वेल्व परसेंट बढ़ेगा। अ-, अगर हम लोग ऐसे ही रफ कैलकुलेशन करें कि एक वीक में तीन परसेंट बढ़ा तो उसके फोर वीक होते हैं तो ट्वेल्व परसेंट निफ्टी बढ़ेगा। ओके, रफ कैलकुलेशन है। तो क्या ट्वेल्व परसेंट निफ्टी बढ़ेगा हर वीक में तीन परसेंट? चलो अभी तीन परसेंट बढ़ा, फिर तीन परसेंट, फिर उसका तीन परसेंट, ठीक है, तो ये इम्पॉसिबल है, हर वीक में निफ्टी तीन परसेंट नहीं बढ़ सकता। रेयर केस में बढ़ेगा, Rare of the rare case में बढ़ सकता है, बट नहीं बढ़ेगा। चलो हम मान लेते हैं बढ़ते, क्योंकि हम लोग को यहाँ कैपिटल प्रोटेक्ट करना है, तो मैं मान के चलूँगा कि ये बढ़ा, ओके, वो बढ़ा, हमको लॉस दिया। बट यहाँ पे मैंने वही सिस्टम बनाया है कि आपको क्या करना है, निफ्टी बीस की sixteen hundred sixty seven means one thousand six hundred sixty seven quantity purchase करना है, जो आपको अभी इस प्राइस पर two lakh eighty seven thousand की आती है। ओके, ये आप अगर परचेस कर लेंगे तो सिस्टम पूरा फुल प्रूफ है, क्योंकि देखो अगर तीन परसेंट में आपको ये लॉस दे रहा है तो जब निफ्टी तीन परसेंट बढ़ेगा, निफ्टी बीस बढ़ेगा, तो उसकी वैल्यू आपको eight thousand six hundred thirty four का प्रॉफिट होगा। दोनों का मिला के four thousand seven thirty four का प्रॉफिट हुआ, और जो कैपिटल टोटल था वो हमारा capital three lakh two eight zero seven हो गया। ओके, तो इस पर हमको one point five six percent का प्रॉफिट मिल रहा है इन ए वीक, फिर से प्रॉफिट मिल रहा है। मतलब मार्केट घटे तो प्रॉफिट, बढ़े तो प्रॉफिट, मतलब किसी भी केस में प्रॉफिट मिल रहा है। आपको मार्केट देखना ही नहीं है, सिस्टम फॉलो करना है। एंट्री सिस्टम फॉलो कर लिया, एग्जिट में सिर्फ एम आई एस रख के छोड़ दिया। एम आई एस क्या होता है, एक इंट्राडे का आ, वो होता है, मार्जिन इंट्राडे होता है। आपको थर्सडे को एम आई एस में रख देना है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसमें एक में नेक्स्ट वीक का है जो ऑटोमेटिकली सेल नहीं होगा, ये आपका कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा और आपको लॉस हो सकता है। इसलिए आप ध्यान से जब भी थर्सडे हो एम आई एस में आपको रखना है। टाइम निकाल, एम आई एस में रखने में आपको एक मिनट लगेगा, ओनली वन मिनट। मैं ओपन टू क्लोज पूरा टाइम बता रहा हूँ। आपने एप्लीकेशन ओपन किया, एम आई एस में डाला, क्लोज किया, with in thirty minutes, thirty seconds और वन मिनट में आपको ये पूरा एम आई एस में रख देना है। और सिस्टम और ये बाय सेल करने में आपको maximum two to five minute लगेगा। अगर कैलकुलेशन अगर आपको आती है, अगर आप थोड़ा इसको प्रैक्टिस कर लोगे तो वन मिनट में आप कर लोगे। मीन्स आपको एक वीक में दो से पाँच मिनट देना है, ठीक है। अगर मान लो कि निफ्टी फाइव परसेंट अबव हो गया, जो इम्पॉसिबल, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि इस वर्ल्ड में कुछ इम्पॉसिबल जैसी कोई चीज़ नहीं होती, मैं ऐसा मानता हूँ। तो मान लीजिए चलो फाइव परसेंट अबव क्लोज हो गया, तो हमारा सिस्टम इसको लॉस देगा सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। आप बोलोगे ये तो लॉस हो गया, जितना कमाया लॉस हो गया। नहीं, ऐसा नहीं है। एक तो पहली बार ये फाइव परसेंट अबव कभी क्लोज होने ही नहीं वाला। चलो हम वर्स्ट सिनेरियो पकड़ लेते हैं, क्लोज हो गया। तो निफ्टी बेस आपको कितना दे रहा है, फोर्टीन थाउजेंड थ्री नाइन्टी दे रहा है जो आपने परचेस किया ऊपर। मीन्स आपको सेवन थाउजेंड के सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड या सेवन थाउजेंड नाइन्टी के अराउंड आपको प्रॉफिट हो रहा है। टू पॉइंट थ्री परसेंट का week in a week profit है। तो अल्टीमेटली आप प्रॉफिट में क्लोज हो रहे हो, तो कुछ नहीं करना है। सो दोस्तों, ये सिस्टम मैंने डिज़ाइन किया है, ओके। तो फ्यूचर में ऐसी आशा है कि इस का रेफरेंस लेके सभी लोग प्रॉफिट करेंगे और सभी लोग वीडियो भी बनाएंगे, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि सबका प्रॉफिट हो, बस मैं यही चाहता हूँ कि सब लोग आराम से और सीखें और विदाउट हेडेक stock market में एंट्री करें, कि आप डरे नहीं, ठीक है। क्योंकि यहाँ ये पूरा एक ऑप्शन जो सब्जेक्ट है पूरा डायनेमिक्स है, स्टैटिक नहीं है। stock market में जो इक्विटी सेक्शन है वो स्टैटिक है, मार्केट की एक प्राइस है, उसके अप गया तो प्रॉफिट, डाउन गया तो लॉस, सिंपल स्टैटिक है। लेकिन ऑप्शन पूरा डायनेमिक है। अगर आप इस तरीके से हेज करते हो तो ऑप्शन इतना पावरफुल बन जाता है कि आपको लॉस दे ही नहीं सकता, ओके। इसमें भी बहुत सारे ऐसे सिस्टम है, डिज़ाइन है कि आ, मैं आपको अगर बताऊं तो बहुत टाइम लग जाएगा, बहुत बड़ा टाइम हो जाएगा, ठीक है। इसलिए आप इसके पूरा डिटेलिंग में ना जाकर एक सिंपल में जो job करने वाले होते हैं, जो रिटायर पर्सन होते हैं, जिनको stock market से अर्निंग करनी है without any headache, without any loss, without any tension, सबसे बेस्ट सिस्टम है। आपको इसमें मंथली इनकम मैं थ्री परसेंट लिखा हूँ, आप देख रहे हैं थ्री परसेंट में लिखा हूँ, मैं ऑन ए सेफ साइड लिखा हूँ। क्यों? क्योंकि आप देखो किसी भी कंडीशन में ये वीक का रिटर्न है टू पॉइंट थ्री परसेंट, ठीक है, वन पॉइंट फाइव परसेंट वीक का रिटर्न है ये, ठीक है, टू परसेंट ये वीक का रिटर्न है, वो भी जब निफ्टी पूरा वर्स्ट सिनेरियो में क्लोज होता है, मतलब थ्री परसेंट किया, फाइव परसेंट किया, minus five percent, minus three percent. और आपको देखिए निफ्टी बीस में प्रॉफिट बुक नहीं करना है। हाँ, प्रॉफिट बुक तभी करना है जब निफ्टी थ्री परसेंट के ऊपर क्लोज होता है तो ही प्रॉफिट बुक करना है, अदरवाइज निफ्टी बीस का प्रॉफिट बुक नहीं करना है, उसको वैसे ही रहने देना है, क्योंकि ये हमारा एसेट है, ये धीरे धीरे बढ़ता रहेगा और हमारे अकाउंट में बहुत बड़ा अमाउंट क्रेडिट होने वाला है फ्यूचर में। आपको कब लेना है? जब ये निफ्टी फाइव परसेंट के अबव क्लोज हो जाए, क्योंकि आपका सिस्टम यहाँ लॉस देगा, उसे कवर करने के लिए आपको यहाँ पर फोर्टीन थाउजेंड थ्री नाइन्टी का प्रॉफिट हो रहा है, तो आप सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड इसमें से आप निकाल लीजिए जो आपका ये लॉस हुआ है, या टेन थाउजेंड निकाल लीजिए, टू थाउजेंड प्रॉफिट ले लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको धीरे धीरे आगे बढ़ना है और मैं गारंटी देता हूँ कि ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल है कि जो लोग stock market में विदाउट लॉस आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है, विदाउट गैम्बलिंग आगे बढ़ना चाहते हैं, विदाउट एनी प्रॉब्लम। जैसे कि सभी लोग को ऐसा होता है stock market गैम्बलिंग है, गैम्बलिंग है, विदाउट सिस्टम ये पूरा का पूरा गैम्बलिंग है। लेकिन आप सिस्टम को फॉलो करोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ कोई प्रॉब्लम आती है, कोई आपको सीखना है, मतलब आपको डाउट हो रहा है या मेरी कोई कहीं बात पे आपको भरोसा नहीं है, तो आप प्लीज़ कमेंट में लिखिए, आप पूछिए, आप बोलिए कि नहीं आपने गलत लिखा है, ऐसा नहीं ये होना चाहिए था, नहीं आपने डेटा गलत है आपका, नहीं आपका कैलकुलेशन गलत है, नहीं आपका सिस्टम गलत है। आप लिखिए, मैं चाहता हूँ कि मेरी कोई गलती निकाले, ठीक है, मैं चाहता हूँ मैं कोई गलती निकालें, क्योंकि मुझे आशा है कि या मुझे, मैंने इसको प्रैक्टिकल किया है, इसमें फुल प्रूफ सिस्टम है, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, ऑप्शन का कैलकुलेशन फ्यूचर में चेंज हो जाए तो प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि ऑप्शन अभी सिर्फ मेनली दो ही चीज़ पे फोकस करता है। एक तो इसकी इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी, इसी का हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जो हम लोग नेक्स्ट डे की एक्सपायरी ले रहे हैं और इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी बढ़ेगा तो हमको बहुत प्रॉफिट होने वाला है। ओके, आईवी बोलते हैं जिसको। ओके, सपोर्ट किया, ठीक है, तो हमको जीरो होने वाला है यहाँ पे। यहाँ पे जो हमारे करंट वीक की जो प्राइस है, अगर वहाँ तक निफ्टी नहीं गया तो पूरा का पूरा हम प्रॉफिट लेने वाले हैं। ये देखो, पूरा का पूरा प्रॉफिट मिल रहा है हमको 1.5% अबव क्लोज होने के बावजूद। चलिए, तो बहुत बातें हो गई, यहीं पे वीडियो में अंत करता हूँ। और job के साथ आप अर्न करो, आगे बढ़ो। और हाँ, लालच में कैप क्वांटिटी बढ़ाना मत। जो यहाँ पे मैंने निफ्टी क्वांटिटी बढ़ाना मैं इन द सेंस, अगर यहाँ पे निफ्टी की आपने ये देखो, ये मैंने कैसे कैलकुलेट किया है, फिफ्टी निफ्टी भी, निफ्टी का फ्यूचर लोड फिफ्टी का होता है तो फाइव थाउजेंड इसका मैंने multiply by hundred five thousand लिया है, उसका divide by three, divide by three किया हुआ है, क्योंकि ये वन थर्ड क्वांटिटी लेनी पड़ेगी। तो वन थर्ड क्वांटिटी आपको लेनी है वन लोड के साथ। अगर आप चाहते हो कि नहीं इसमें तो इतना अच्छा हमको रिटर्न मिल रहा है, निफ्टी अगर one point five zero percent minus one percent इतना बंद होता है, हमको प्रॉफिट होता है, तो क्यों ना हम निफ्टी की हम लोग 500 क्वांटिटी, हम लोग हज़ार क्वांटिटी लें। आप लीजिए, आप लीजिए, लेकिन जिस दिन निफ्टी ने अगर थ्री परसेंट के अप, टू पॉइंट फाइव परसेंट के अप क्लोज होना स्टार्ट किया, तो आपकी क्वांटिटी बहुत बढ़ी, तो आपको बहुत लॉस होगा। तो आप क्वांटिटी तभी बढ़ाइए जब आप यहाँ पे निफ्टी बीस की क्वांटिटी बढ़ाते हैं। अब निफ्टी बीस की क्वांटिटी आप कैसे बढ़ाएंगे, तो आपको देखो हर मंथ में आपको इतना परसेंटेज प्रॉफिट होने वाला है। आप उसका सेवेंटी परसेंट यूज़ कीजिए, उसका थर्टी परसेंट आप निफ्टी बीस में ऐड करते रहिए। जैसे ही अगर इसकी क्वांटिटी फाइव थाउजेंड हो जाए तो आपको थ्री लोड लेना है। It means ये डिवाइड बाय थ्री किया हुआ है फाइव थाउजेंड। अगर आपकी क्वांटिटी फाइव थाउजेंड हो जाए, आपको टू लोड, आपको थ्री लोड लेना है। किसका थ्री लोड? जो आपने ये बनाया हुआ है सिस्टम, यहाँ पे जो सिंगल सिंगल लोड है ना फिफ्टी फिफ्टी का, आपको थ्री लोड लेना है। डेढ़ मीन्स वन फिफ्टी क्वांटिटी। इस तर, इस तरीके से आपको आगे बढ़ना है और यहाँ पे लोड बढ़ाते रहना है और प्रॉफिट आराम से जनरेट करते रहना है। लालच में आके इसे ज़्यादा मत ले लेना, क्योंकि अगर आपका आ, उस टाइम पे आ, टाइम ख़राब हुआ और निफ्टी ने पाँच परसेंट तीन परसेंट के ऊपर क्लोज दे दिया तो आपको तगड़ा यहाँ लॉस हो जाएगा। इसी को बचाने के लिए मैंने यहाँ निफ्टी बीस बाय करके रखा हुआ है इस क्वांटिटी में। इससे ज़्यादा होगा तो वेल एंड गुड है, लेकिन आपको यहाँ कैपिटल ज़्यादा रिक्वायरमेंट होगा, लेकिन इतना मिनिमम होना ही चाहिए एक लोड के लिए। ओके, तीन लोड के लिए फाइव थाउजेंड क्वान्टिटी होनी चाहिए। ओके, सिक्स लॉस के लिए, सिक्स लॉट के लिए मीन्स थ्री हंड्रेड क्वांटिटी के लिए यहाँ बाय सेल करने के लिए आपको यहाँ पे मीन्स हाँ आपको टेन थाउज़ेंड क्वांटिटी होनी चाहिए सिक्स लोट के लिए। तो टेन थाउज़ेंड क्वांटिटी मीन्स आपको अराउंड सेवनटीन लाख रुपीज़ चाहिए, ओके। लेकिन आप job के साथ आप आराम से यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। अगर आपके पास इतनी क्वांटिटी नहीं है फिर भी आप कीजिए। क्यों? क्योंकि निफ्टी तभी लॉस देगा ना जब ये थ्री परसेंट के ऊपर निफ्टी जाएगा। अगर थ्री परसेंट के ऊपर निफ्टी जाएगा तो एक बार जाएगा, हमेशा नहीं जाएगा। इम्पॉसिबल है कि निफ्टी हर वीक में थ्री परसेंट देवे, लेकिन वहाँ पे आपका two percent, one point five, point five percent, minus one percent है, कुछ भी हो रहा है, आप प्रॉफिट होने ही वाला है, ओके। तो अगर ये निफ्टी थ्री परसेंट के ऊपर क्लोज हो रहा है एक दिन में तो मत घबराइए, क्योंकि आपने यहाँ निफ्टी बीस बाय करके रखा हुआ है, आपको प्रॉफिट देगा, मस्त वाला प्रॉफिट देगा। तो सिस्टम पूरा फुल प्रूफ है, इन द सेंस मेरे को शॉर्ट में बोलना है, सिस्टम पूरा फुल प्रूफ है। आप इसमें आगे बढ़िए। और हाँ, ये वीडियो जिनको ज़रूरतमंद लोगों को आप पहुंचाइए जो job के साथ अर्निंग करना चाहते हैं, और इसे आप शेयर कीजिए, कमेंट लिखिए, लाइक कीजिए। और इसे सब्सक्राइब मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे पास ऐसे बहुत सारे टॉपिक हैं कि मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो ऑटोमेटिकली आपके नोटिफिकेशन में आए। और हाँ, आप बेल अगर आइकॉन प्रेस करोगे तो ही आपको ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन में आएगा, अदरवाइज़ आपको ढूंढना पड़ेगा या आप मिस कर दोगे या कभी आपको कभी बहुत लेट मिलेगा जब तक सिस्टम चेंज हो गया होगा। तो चलिए यहाँ पे मैं आपसे अलविदा करता हूँ। बाय, शुभ रात्रि।